Hello everybody, welcome back to my channel. मैं एकता, आपका मेरे चैनल Ekata creations में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक off shoulder blouse की cutting और स्टिचिंग। इस ब्लाउज़ को मैंने एक साड़ी के साथ मिले हुए ब्लाउज़ पीस से बनाया है। तो साड़ी के साथ मुझे जो ब्लाउज़ पीस का फैब्रिक मिला था वो सिर्फ 80 सेंटीमीटर का फैब्रिक था। तो उस फैब्रिक से बहुत ही ईज़िली ये off shoulder blouse बन जाता है। और उसके बाद कुछ फैब्रिक बच गया था तो मैंने इसमें लगाने के लिए इस फैब्रिक से एक फ्लावर भी बनाया है और इसके बॉटम्स पे मैंने फ्रिल भी अटैच की है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज का ये जो ब्लाउज़ मैंने बनाया है वो प्रिंसेस कट पैटर्न में बनाया है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने सबसे पहले पेपर पे cutting की है। तो ये मैंने एक पेपर लिया है, ये ब्राउन पेपर है। इस ब्राउन पेपर को मैंने डबल फोल्ड में लिया है और इसकी विड्थ ली है मैंने 11.5 इंचेस। और यहाँ पे मैं लेंथ ड्रॉ कर रही हूँ 16 इंचेस। ये बैक पार्ट के लिए लेंथ ड्रॉ कर रही हूँ। और ये जो ब्लाउज़ बनकर रेडी होगा वो 15 इंचेस लेंथ का होगा। उसके अलावा भी मैं इसके नीचे फ्रिल लगाऊंगी तो इसकी लेंथ और बढ़ जाएगी। अब मैं यहाँ पर शोल्डर ड्रॉ कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने शोल्डर ड्रॉ की है 7.5 इंचेस और आर्म होल की जो डेप्थ ली है वो मैंने यहाँ पर 7 इंचेस ली है। और इसके बाद मैंने यहाँ पर बैक का आर्म होल ड्रॉ कर लिया है। अब मैं यहाँ पे फ्रंट का आर्म होल भी ड्रॉ कर लूँगी। तो 1 इंच मैंने अंदर की तरफ मार्क किया है और इसे ऊपर शोल्डर से जॉइंट करके यहाँ पर मैंने ये फ्रंट का आर्म होल भी ड्रॉ कर लिया है इस तरह से। अब मैं यहाँ पर नेक की मार्किंग कर रही हूँ। तो सेंटर पे मैंने 5 इंचेस मार्क किया है और आर्म होल पे मैंने 1.5 इंचेस मार्क किया है और इस तरह से इसे जॉइंट कर दिया है। अब इसके बाद मैंने इस पे हल्का सा कर्व बना लिया है और ये मेरा बैक का और फ्रंट का दोनों का नेक सेम होगा। अब यहाँ पर मैं टक्स की मार्किंग कर रही हूँ जो कि ऊपर से मैंने 10.5 इंच लिया है और सेंटर से मैंने 4 इंच लिया है और इस तरह मैं इसको मिला लूँगी। तो बैक पे मैं 1 इंच के टक्स लगाऊंगी बैक वाले पार्ट पे। तो इसलिए मैंने दोनों साइड्स पे हाफ हाफ इंच ड्रॉ कर लिया है और इसको ऊपर से मिला लिया है। अब मैं ये प्रिंसेस कट ब्लाउज़ बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे आर्म होल पे ऊपर से 5 इंच पे मार्किंग कर ली है और इसको मैंने फुल बस्ट वाले पॉइंट से मिला लिया है। अब मैं यहाँ पर फ्रंट में जो प्रिंसेस कट है उसकी टक्स की मार्किंग करूँगी। तो उसके पहले मैं यहाँ पर लेंथ बढ़ाऊँगी। तो यहाँ पर मैं लेंथ बढ़ा रही हूँ फ्रंट वाले पार्ट की हाफ इंचेस। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने पेपर पे हाफ इंचेस बढ़ा दिया है इसे।
और इसके बाद मैंने यहाँ पर 2 इंच का ये टक्स की मार्किंग की है और ऊपर की तरफ भी मैंने 2 इंच मार्क कर लिया है और इस तरह से मैंने यहाँ पे प्रिंसेस कट ड्रॉ कर दिया है। अब इसके बाद ये देखिए इस कॉर्नर को जो बैक वाला कॉर्नर है उससे मिला दिया है। तो यहाँ पर वेस्ट है 32 इंचेस और उसको हम 4 से डिवाइड करते हैं तो वो 8 इंचेस होता है, प्लस 2 इंचेस यहाँ पे टक्स का हम जोड़ेंगे और हाफ इंच हम स्टिचिंग का जोड़कर यहाँ पे 10.5 इंच पर इसको मार्क करेंगे वेस्ट की मार्किंग के लिए। और चेस्ट यहाँ पर 34 plus 4 is equal to 38 divided by 4 is 9.5 और 9.5 में 1 इंच मैंने यहाँ स्टिचिंग के लिए जो एक्स्ट्रा फैब्रिक लगेगा वो ज्वाइन किया है, तो 10.5 पे मार्क किया है चेस्ट के लिए। आप सेम मार्किंग 36 साइज़ के ब्लाउज़ के लिए भी कर सकते हैं। क्योंकि मैं थोड़ा लूज़ ब्लाउज़ पहनना पसंद करती हूँ इसलिए मैं यहाँ पर लूजिंग ज़्यादा लेती हूँ। तो ये 34 से 36 साइज़ के लिए परफेक्ट रहेगा। आप 34 में थोड़ा चेस्ट कम ले सकते हैं और 36 के लिए एकदम परफेक्ट रहेगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें अपना जो शोल्डर है उसके चारों तरफ इस टेप को अच्छे से घुमाकर मेजर कर लेना है। और यहाँ पर मेरा आ रहा है 36 इंचेस, तो उसको मैंने 4 से डिवाइड किया है तो वो आ रहा है 9 इंचेस। तो यहाँ पर मैं सेंटर से 9 इंच मार्क कर रही हूँ आर्म होल तक और नीचे की तरफ मैं यहाँ पर 3 इंच इस तरह से मार्किंग कर रही हूँ। 3 इंच की पट्टी यहाँ पे एक्स्ट्रा बाहर की तरफ निकलेगी। बस यहाँ पर इसको मैं ड्रॉ कर रही हूँ, कट नहीं करना है यहाँ पर। अब इसके बाद यहाँ नीचे की तरफ भी यहाँ मैं 3 इंच मार्क कर रही हूँ। ये देखिए पहले वाला जो हमने ड्रॉ किया है उससे इसको इस तरह से एक्सटेंड कर रही हूँ। अब यहाँ नीचे की तरफ हमने जो ऊपर 9 इंच लिया है तो हम यहाँ नीचे वाले पार्ट पे 10 इंचेस मेजर करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से टेप को रखते हुए मैं 1 इंच एक्स्ट्रा आपको यहाँ पर लेना है। तो यहाँ पर मैं इस तरह से ये 10 इंच जहाँ पर आ रहा है वहाँ पे मार्क करूँगी और ऊपर वाले जहाँ मैंने 9 इंच मार्क किया है उसको मैं इससे इस तरह से मिला लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए इसको ड्रॉ कर लिया है। अब इसके बाद मैं इसका जो आर्म होल है वहाँ पे हल्का सा ये कर्व बनाऊँगी, फ्रंट आर्म होल पे भी और बैक के आर्म होल पे भी। और इसके बाद मैं इसका जो बैक का आर्म होल है उसको मैं कट कर लूँगी। ये दो पीसेस हैं, पेपर को मैंने फोल्ड करके रखा है तो इसलिए मैं इसका अभी नेक वाला पार्ट भी कट कर लूँगी, क्योंकि इसका जो बैक का नेक है और फ्रंट का नेक है वो दोनों सेम है।
और इसके बाद मैं इसको दो पीसेस में डिवाइड कर लूँगी। तो ये देखिए, ये बैक का पीस है, तो इसमें जो नीचे एक्स्ट्रा 1 इंच मैंने लिया था उसको मैंने कट कर दिया है। और यहाँ पर जो टक्स है उसकी भी मैंने मार्किंग कर ली है। यहाँ मैं 1 इंच का टक्स बनाऊंगी बैक वाले पार्ट पे। अब यहाँ पर मैं चेस्ट की मार्किंग कर रही हूँ जो कि है 9.5 इंचेस और यहाँ पर वेस्ट की जो मार्किंग है वो है 8 + 1 इंच टक्स का, तो 9 इंचेस। तो इसको मैंने इस तरह से मार्क करके ड्रॉ कर लिया है। और इसके बाद मैं फ्रंट वाले पार्ट पे जितना मार्जिन लिया था उतना ही मार्जिन मैं यहाँ बैक वाले पार्ट पे भी ड्रॉ कर लूँगी, जिससे कि दोनों पार्ट्स को मिलाने में इजी रहे, दोनों पार्ट्स एक बराबर रहे। अब इसके बाद मैं इसको भी कट कर लूँगी। अब ये फ्रंट वाला पार्ट है, तो इसको भी मैंने ये देखिए जहाँ जहाँ मैंने ड्रॉ किया था ये पूरा मैंने कट कर लिया है। फ्रंट का आर्म होल भी मैंने कट कर लिया है और नीचे भी जो बॉटम है उसको भी मैंने कट कर लिया है हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए। अब मैं इन सारे पेपर Cutting को अस्तर के ऊपर रखकर कट करूँगी। तो ये अस्तर को मैंने डबल फोल्ड करके लिया हुआ है और इसके बाद इसके फोल्डेड साइड पर मैं इस तरह से इस पेपर Cutting को प्लेस करूँगी। ये देखिए, ये फ्रंट वाला पार्ट है, इसको मैं इस तरह से रखकर यहाँ पे मार्किंग कर लूँगी। अब मैं बैक वाले पार्ट को इस अस्तर के ऊपर प्लेस करूँगी। यहाँ पर मैंने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है सेंटर वाले पार्ट पे, क्योंकि ये बैक ओपन ब्लाउज़ बनेगा। अब मैंने जो अस्तर पे मार्किंग की थी उसको मैं कट कर लूँगी और सारे अस्तर पीसेस रेडी कर लूँगी। और इन अस्तर पीसेस को अब मैं ब्लाउज़ के मेन फैब्रिक के ऊपर रख कर इस तरह से चारों तरफ से स्टिच करके सिक्योर कर लूँगी। ये देखिए, और इसके बाद मैं इसे कट कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने इन सारे पीसेस को कट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर नेक पर लगाने के लिए पट्टी कट करूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं नेक की पट्टी कट कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने अस्तर के ऊपर इस नेक वाले पार्ट को प्लेस कर दिया है और इस तरह से मैं यहाँ पे 2 इंच की ये पट्टी कट कर लूँगी। ऐसे ही मैं फ्रंट वाले पार्ट के लिए और बैक वाले पार्ट के लिए दोनों के लिए इसी तरह से पट्टी कट करूँगी 2 इंच की।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमारी पट्टी कट कर रेडी हो गई है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस ब्लाउज़ पीस को सीधा रखेंगे, उसके ऊपर इस पट्टी को इस तरह से अरेंज करेंगे और उसके ऊपर हम स्टिच लगाकर उसको पलट लेंगे। और इन पट्टियों के बॉटम वाले पार्ट को भी हम सिंगल फोल्ड करके हैम कर लेंगे क्योंकि इस पर हमें तुरपाई लगानी है। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये फ्रंट वाला पार्ट है, इस पर मैंने ये दो पीसेस हैं साइड्स के, उसको अटैच कर लिया है और इसके नेक वाले पार्ट पे और इसके आर्म होल वाले पार्ट पर मैंने पट्टियाँ स्टिच कर दी हैं इस तरह से। अब इस पर मैं हल्के कट्स देते हुए इसको पलट लूँगी। तो यहाँ पर मैंने हल्के कट्स लगा लिए हैं और कट्स लगाने के बाद हम इसको इस तरह से पलट लेंगे और इसके ऊपर मैं टॉप की स्टिच लगा दूँगी। और इसी तरह से ये आर्म होल पे भी मैंने पट्टी बना ली थी और इसको भी मैं इस तरह से कट करूँगी और इसके बाद मैं इसको पलट लूँगी और इसके ऊपर भी मैं फिनिशिंग की स्टिच लगा दूंगी। और इसी तरह से हम बैक वाले पार्ट्स भी रेडी करेंगे। तो यहाँ बीच से मैंने इसे कट कर लिया है क्योंकि ये बैक ओपन ब्लाउज़ है और इस पर मैंने ये पट्टी लगा दी है आई और हुक की। और इसके बाद इसके नेक वाले पार्ट पे भी मैंने पट्टी लगा दी है और आर्म होल वाले पार्ट पे भी मैंने पट्टियाँ लगा दी हैं। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद हम इसके बैक वाले पार्ट पे ये टक्स की सिलाई लगा देंगे दोनों साइड्स पे और इस पे हमने जो फिटिंग की मार्किंग की थी उसको भी हम स्टिच कर लेंगे। और इसका ये शोल्डर वाला जो पार्ट है उस पे जो हमने मार्किंग की थी उसके ऊपर भी हम स्टिच लगा लेंगे।
ये देखिए फ्रेंड, सेंटर से 9 इंच पर हमने मार्क किया था, वहीं पर हमने ये स्टिच लगाई है। यहाँ मैं आपको मेजर करके दिखा रही हूँ। और इस पूरे नेक को हम मेजर करेंगे तो ये 36 इंच आएगा। और इसका जो बॉटम वाला पार्ट है इसको भी मैं मेजर करके दिखाती हूँ, ये टोटल 10 इंचेस आएगा सेंटर से। ये देखिए इस तरह से हम इसको मेजर करेंगे तो ये 10 इंचेस आएगा।
फ्रेंड्स, आप इसके बैक वाले पार्ट पे ज़िप भी लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं हुक्स लगाऊंगी और यहाँ पर मैंने जितनी भी पट्टियाँ लगाई थी उनके ऊपर मैंने तुरपाई कर ली है। अब इसका जो बॉटम वाला पार्ट है इसको हमें रेडी करना है। तो यहाँ पर फैब्रिक बच गया है तो मैं यहाँ पर नीचे वाले पार्ट पे फ्रिल्स लगाऊंगी। तो यहाँ मैंने फ्रिल्स के लिए जो फैब्रिक लिया था उसकी विड्थ थी 6 इंचेस और इसकी लेंथ मैंने ली थी 70 इंचेस। और इस तरह से उसको डबल फोल्ड करके मैंने इस फ्रिल को बनाकर यहाँ अटैच कर लिया है। फ्रिल्स अटैच करने के बाद ये पट्टी बच गई थी, तो इसकी यहाँ पर लेंथ है 30 इंचेस और इसकी विड्थ है यहाँ पे 6 इंचेस। तो इसको मैंने इस तरह से उल्टा करते हुए डबल फोल्ड कर लिया है और इसके ऊपर मैं स्टिच लगा लूँगी और स्टिच लगाने के बाद मैं इसको पलट लूँगी।
अब पलटने के बाद जो स्टिच है उसको हम सेंटर में लेते हुए इस तरह से इस फैब्रिक को अच्छे से अरेंज करेंगे। यहाँ जो स्टिच है उसको हम सेंटर पे लेंगे और उसके ऊपर ही हम स्टिच करेंगे। तो उसको सेंटर लेते हुए उसके ऊपर हम इस तरह से फ्रिल बनाएंगे। ये देखिए, ये हाफ हाफ इंच की मैंने यहाँ पे फ्रिल्स बना ली है और हमें इसे सेंटर से स्टिच करना है। तो इस तरह से हम इस पूरी फैब्रिक के ऊपर ये फ्रिल्स बना लेंगे। ये देखिए, अब इसके बाद इसको हम बीच से इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये देखिए, इस तरह से दबाते हुए इसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद इसको इस तरह से हल्के हाथों से हम रोल करेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें इसे रोल करते जाना है। इसको टाइटली रोल नहीं करना है, हल्के हाथों से रोल करना है और इस तरह से हमारा ये फ्लावर बनकर रेडी हो जाएगा। अब इसको हम सुई धागे से अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। तो ये देखिए, सुई धागे की हेल्प से मैं इसको स्टिच करके सिक्योर कर लूँगी और ये हमारा फ्लावर बनकर रेडी हो गया है। अब इस फ्लावर को मैं अपने ब्लाउज़ के राइट शोल्डर पर इस जगह पर स्टिच करके सिक्योर कर लूँगी। तो यहाँ मैंने सुई धागे की हेल्प से इसको स्टिच कर दिया है और इस तरह से ये हमारा ब्लाउज़ बनकर रेडी हो गया है। अब आइए देखते हैं इसका लुक वेयर करने पर ये कैसा लगता है। Thank you friends for watching.